narendra modi, जिनकी लहर के आगे विरोधी टिक नहीं पाए, देश में सबसे लंबे वक्त तक गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री हैं। उन्होंने एक अलग नेता की छाप छोड़ी है। उन्होंने पीएम रहते कई बड़े फैसले लिए, जिसमें नोटबंदी, अनुच्छेद 370 हटाना, 3 तलाक और सीएए शामिल हैं। हालांकि इन फैसलों को लेकर उन्हें विपक्षी पार्टियों के विरोध का सामना भी करना पड़ा। वहीं bjp नेता subramanian swamy काफी समय से प्रधानमंत्री narendra modi की आलोचना कर रहे हैं। इसी बीच उन्होंने pm modi को लेकर फिर से एक बड़ा बयान दिया है। subramanian swamy के बयान को pm modi के लिए चेतावनी के तौर पर देखा जा रहा है। स्वामी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा कि अगर modi 17 सितंबर को अपने 75वें जन्मदिन के बाद आरएसएस प्रचारक के संस्कार के प्रति प्रतिबद्ध होकर मार्गदर्शन मंडल में जाने के लिए रिटायरमेंट का ऐलान नहीं करते हैं तो उन्हें दूसरे तरीके से अपनी पीएम की कुर्सी खोनी पड़ेगी। स्वामी के बयान के कई सियासी मायने भी निकाले जा रहे हैं। subramanian swamy ने हालांकि ये नहीं बताया कि आखिर वो दूसरे तरीके क्या होंगे जिनकी वजह से pm modi को अपनी कुर्सी खोनी पड़ सकती है, लेकिन कयास और अटकलों का बाजार गर्म है कि इशारों इशारों में स्वामी ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि bjp गठबंधन के आगे नतमस्तक है या उस पर कोई नैतिक दबाव है। दरअसल pm modi के नेतृत्व में 400 पार का नारा देकर bjp ने लोकसभा चुनाव लड़ा, लेकिन अपने दम पर बहुमत का आंकड़ा हासिल नहीं कर सकी और बैसाखी की सरकार बनानी पड़ी। इसलिए बार बार विपक्ष भी bjp को इस मुद्दे पर चिढ़ाना नहीं भूलता। वहीं अब bjp नेता subramanian swamy भी गठबंधन को लेकर अपनी ही सरकार को लपेट रहे हैं। खैर, बात चली है तो आपको बता दें कि subramanian swamy का कटाक्ष modi युग में 75 साल के बाद उम्रदराज नेताओं को मार्गदर्शक मंडल में भेजने को लेकर है। दरअसल bjp में एक अलिखित नियम है कि 75 साल पार कर चुके नेताओं को मार्गदर्शक मंडल भेज दिया जाता है। उम्र की वजह से पहले लालकृष्ण आडवाणी और मुरली मनोहर जोशी जैसे दिग्गजों को मार्गदर्शक मंडल में भेजा जा चुका है। वहीं बाद में सुमित्रा महाजन जैसी नेता भी लोकसभा चुनाव में नहीं उतरी। वहीं bjp से जुड़े लोग दबी जुबान में ये भी कहते हैं कि मार्गदर्शक मंडल में वही लोग रखे जाते हैं जिनसे पार्टी को मार्गदर्शन लेना नहीं होता है। वहीं जैसे ही bjp नेता subramanian swamy ने पोस्ट किया, सोशल मीडिया यूजर्स खुद स्वामी के ऊपर ही कूद पड़े, यानी उनकी ही मौज लेने लगे। स्वामी के पोस्ट पर कुछ यूजर्स ने तंज भी कसा। एक यूजर ने स्वामी को कहा कि आपको तब भी राज्यसभा सीट नहीं मिलने वाली। उधर दूसरे ने पूछा कि सर, आपने अब तक दूसरे तरीकों से वित्त मंत्रालय क्यों हासिल नहीं किया। वहीं तीसरे यूजर ने लिखा, उन्हें तत्काल लालकृष्ण आडवाणी के मंडल में शामिल होना चाहिए।
बाबा को प्रधानमंत्री बनने का मौका दिया जाए। वहीं एक यूजर ने तो राहुल गांधी पर स्वामी के हमलावर रुख का जिक्र करते हुए मजे ही ले लिए। उन्होंने लिखा, स्वामी सर, modi अंकल को सिर्फ राहुल जी हरा सकते हैं, लेकिन राहुल जी को पीएम आप बनने नहीं दे रहे हैं, इसलिए modi जी हट नहीं रहे। आप तीनों मिले हुए हो। BJP नेता subramanian swamy के पोस्ट पर आपका क्या कहना है, हमें कमेंट करके जरूर बताइए। इस खबर को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।
Shresth Uttarakhand पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें Shresth Uttarakhand.